नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल Agri knowledge पे, जहाँ पर एक बार फिर मैं एग्रीकल्चर के बेसिक क्वेश्चन का वीडियो लेकर आया हूँ। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूँगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। इस वीडियो का पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel से मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। दूध को फाड़ने के लिए किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन ए एंड बी दोनों। So option number D is the right answer. दूध को फाड़ने के लिए लैक्टिक अम्ल और सल्फ्यू साइट्रिक अम्ल दोनों का ही प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उदासीन उर्वरक नहीं है। कौन सा उर्वरक उदासीन नहीं है? Ammonium nitrate, single super phosphate, calcium ammonium nitrate या ammonium sulphate. Option number D is right answer. जो अमोनियम सल्फेट है आपका, यह एक उदासीन उर्वरक नहीं है। यह कैसा उर्वरक है? तो जो आपका अमोनियम सल्फेट है यह एक अम्लीय उर्वरक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस दुग्ध उत्पाद को बनाने के लिए स्टार्टर कल्चर का प्रयोग करते हैं? दही, खोआ, पनीर, रबड़ी। Option number A is the right answer. जो दही है इसे बनाने के लिए स्टार्टर कल्चर का प्रयोग किया जाता है। स्टार्टर कल्चर होता क्या है? तो अच्छी बनी हुई दही से कुछ दही को निकाल लेते हैं और इसे उबले हुए दूध में ही डाल देते हैं। ये जो दही निकाली जाती है इसे ही स्टार्टर कल्चर कहते हैं और उबले हुए दूध में डालने पर या उबले हुए दूध में भी किण्वन को स्टार्ट कर देता है, इसीलिए इसे स्टार्टर कल्चर कहते हैं और इसे हिंदी में जामन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस तत्व की कमी से फल जल्दी पक जाते हैं? Calcium, nitrogen, boron, magnesium. Option number B is the right answer. Nitrogen की कमी से फल जल्दी पक जाते हैं। इन पके हुए फलों में न तो कोई स्वाद होता है ना ही कोई सुवास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुपर व्हीट के पिता कौन है? G S Khush, S Nagarajan, C T Patel, K L Chadha. Option number B is the right answer. S Nagarajan super wheat के पिता हैं। ऐसे ही जी एस खुश हैं जो आपके ये सुपर राइस के पिता हैं, सी टी पटेल आपके हाइब्रिड कॉटन के पिता हैं और के एल चड्ढा जो हैं गोल्डन रिवॉल्यूशन के पिता कहे जाते हैं। Next question, white Leghorn मुर्गी कितने माह में अंडे देना प्रारंभ करती है? चार माह, पाँच माह, आठ माह, दस माह। So option number B is the right answer. जो व्हाइट लेग हॉर्न है ये बहुत ही कम उम्र से ही अंडे देना प्रारंभ कर देती है, जो कि पाँच माह से ही अंडे देती है और यह विश्व की सबसे ज़्यादा अंडे देने वाली मुर्गी है, जो कि एक वर्ष में 200 से 250 अंडे देती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सरसों में पाया जाने वाला विषैला पदार्थ है? इरुसिक अम्ल, इकोसाइनोइक अम्ल, neurotoxin, option A and B दोनों। Option number D is the right answer. जो आपका सरसों होता है उसमें एरुसिक अम्ल और इकोसाइनोइक अम्ल दोनों ही पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिसकरिंग किससे संबंधित है? बेर, अमरूद, केला, आम। Option number C is the right answer. जो डिसकरिंग है केला से संबंधित है। केला में जब पुष्प आ जाते हैं उस समय केला का जो मेन पौधा होता है उसकी जड़ों के पास से सकर्स निकलते, निकलने लगते हैं, जो कि मेन प्लांट से न्यूट्रिशन को खींचते रहते हैं। इन सकर्स को हटा देना ही डिसकरिंग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पनीर में कितने प्रतिशत प्रोटीन होता है? पच्चीस प्रतिशत, तेईस प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, बीस प्रतिशत। Option number A is the right answer. Paneer में पच्चीस प्रतिशत प्रोटीन पाई जाती है, इसीलिए पनीर को प्रोटीन का एक अच्छा स्रोत माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेजिटेबल मीट किसे कहते हैं? सोयाबीन, लोबिया, मटर, आलू। Option number B is the right answer. जो लोबिया है इसे वेजिटेबल मीट कहा जाता है। ऐसे ही जो सोयाबीन है इसको पुअर मैंस मीट भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, धरती के लाल कैसी पत्रिका है? साप्ताहिक, मासिक, त्रैमासिक, वार्षिक। So option number B is the right answer. जो धरती के लाल पत्रिका है ये एक मासिक पत्रिका है जो कि आपका कृषि भवन से निकलती है और कृषि भवन कहाँ पे है? तो यह दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शार्ट डे प्लांट का उदाहरण है? स्ट्रॉबेरी, सेब, अमरूद, पपीता। Option number A is the right answer. Short day plant का उदाहरण स्ट्रॉबेरी है। अगर अदर ऑप्शंस की बात करें तो सेब आपका लॉन्ग डे प्लांट है, अमरूद और पपीता आपके डे न्यूट्रल प्लांट की श्रेणी में रखे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भैंस में नाड़ी गति किससे ज्ञात करते हैं? मैक्सिलरी धमनी, फीमोरल धमनी, कॉक्सीजियल धमनी, इन सभी से। Option number C is the right answer. Coccygeal धमनी से भैंस में नाड़ी गति को ज्ञात किया जाता है, जो धमनी पूंछ के पास में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाबी क्रांति किससे संबंधित है? मांस उत्पादन से, टमाटर उत्पादन से, आलू उत्पादन से या झींगा उत्पादन से? Option number D is the right answer. जो गुलाबी क्रांति आपकी झींगा उत्पादन से संबंधित है। अदर ऑप्शंस की बात करें तो मांस और टमाटर से आपका लाल क्रांति संबंधित है और गोल क्रांति आपका आलू उत्पादन से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अंजीर के फल का प्रकार है सोरोसिस, साइकोनस, स्टोन, इनमें से कोई नहीं। Option number B is a right answer. जो अंजीर के फल का प्रकार है तो साइकोनस है। अगर हम सोरोसिस की बात करें तो जो आपका कटहल और अनानास होता है ये सोरोसिस प्रकार के फल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडर किसका व्यापारिक नाम है? Atrazine, alachlor, butachlor, two four D. Option number D is the right answer. Two four D का व्यापारिक नाम वीडर है। अगर हम वीड टू फोर डी से हाई सेंसिटिव क्रॉप पूछें कौन सी है, तो आपका जो कॉटन है या टू फोर डी के प्रति हाई सेंसिटिव क्रॉप है। इसका मतलब क्या होता है हाई सेंसिटिव का, तो अगर किसी खेत में कॉटन बोया हुआ है और उसके पास वाले खेत में टू फोर डी का छिड़काव किया जाता है तो उस कॉटन की फसल में भी इसका प्रभाव पड़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोदय प्रोग्राम किसने प्रारंभ किया? मेयर ने, ब्रायन ने, विनोबा भावे ने, इनमें से कोई नहीं। So option number C is the right answer. जो विनोबा भावे हैं इन्होंने सर्वोदय प्रोग्राम को शुरू किया था, जो कि 1948 में शुरू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, किस यंत्र का प्रयोग करते हैं वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए? Barometer, balometer, altimeter, barograph. Option number A is the right answer. Barometer का प्रयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोडीन नामक औषधि औषधि किसमें पाई जाती है? सिनकोना में, अफीम में, तंबाकू में, कवक में। Option number B is the right answer. अफीम में कोडीन नामक औषधि पाई जाती है। अदर ऑप्शंस की बात करें तो सिनकोना से आपके सिनकोना की छाल से आपका कुनैन को प्राप्त किया जाता है, तंबाकू से निकोटिन प्राप्त की जाती है और कवक से पेनिसिलिन प्राप्त की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पॉक्स के प्रति वैक्सीन किसने तैयार की? एडवर्ड जेनर ने, पाश्चर ने, चार्ल्स निकोलस ने, इनमें से कोई नहीं। So option number A is the right answer. जबकि एडवर्ड जेनर थे, इन्होंने पॉक्स के प्रति वैक्सीन को बनाया था। फ्रेंड्स, ये आपका लास्ट वीडियो का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। क्वेश्चन क्या है, भारत में किस फसल का सर्वाधिक क्षेत्रफल है? गन्ना, आलू, गेहूँ, धान। So option number D is the right answer. धान का भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल पाया जाता है।
फ्रेंड्स, ये आज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो क्वेश्चन क्या है? बहुवर्षीय खरपतवार का उदाहरण है सत्यानाशी, जंगली गोभी, बथुआ, लटजीरा। फ्रेंड्स, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। फ्रेंड्स, बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर हिट करें। आप हमारे टेलीग्राम और इंस्टाग्राम के पेज से भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Thanks for watching.